तो आज हम बनाने वाले हैं एक ऐसी रेसिपी ना जो टमाटर और अंडे से बनने वाली है, लेकिन ये जो रेसिपी है ना ये बिल्कुल ही ऑयल फ्री है। हम इसमें थोड़ी भी एक बूंद भी ऑयल का भी इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे तीन अंडा ले लिया है। तो मैं अंडे को फोड़ लेती हूँ। तो आप जितना क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप अंडे का इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैंने यहाँ पे दो टमाटर लिया है। तो यहाँ पे जो टमाटर का साइज़ है ना थोड़ा बड़ा होगा तो ज़्यादा बेहतर होगा रेसिपी के लिए। अभी हमने यहाँ पे एक प्याज को बारीक काट करके ऐड किया है। इसी के साथ धनिया का पत्ता भी ऐड किया है और यहाँ पे हम दो हरी मिर्च को भी बारीक काट करके ऐड कर दिया है। साथ में अपने टेस्ट के अनुसार नमक का ऐड करेंगे। इसे अभी हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। तो ये जैसे हम अंडे से ऑमलेट वगैरह बनाते हैं ना, ठीक उसी तरह से आप चाहे तो अलग चीज़ें भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं अगर चाहते हैं तो। तो अभी हम इसे अच्छी तरह से फेंटने के बाद हम टमाटर को लेंगे और इसका ऊपर का जो पोर्शन है ना, इसे हमें चाकू से इस तरह से काट करके निकाल देना है। ये देखिए दोनों का हम निकाल देंगे। तो मैंने जो चाकू इस्तेमाल किया ना, उसमें थोड़ा भी मतलब शार्पनेस धार बोलते हैं ना, वो है ही नहीं। अच्छा चाकू एक लेना पड़ेगा मुझे। तो अभी हम क्या करेंगे, इसे ना इस तरह से इसका अंदर का जो भी बीज वगैरह है तो इसे हम निकाल देंगे और इसमें अंदर में हम जगह बनाएंगे। जैसे हम अलग-अलग सब्जी के भरुआ वगैरह बनाते हैं ना, क्या बोलते हैं ये स्टाफ जो चीज़ें बनती है, तो इस तरह से हम इसे खाली कर लेंगे। तो दोनों को मैं इस तरह से पहले खाली कर लेती हूँ। ये देखिए, आप चम्मच की मदद से भी कर सकते हैं। मैंने इसे ऊपर की तरफ काटा है ताकि हम इसे ना अच्छी तरह से प्लेस कर सकें, मतलब जहाँ भी बैठा दे टमाटर अच्छी तरह से बैठा रहे। अगर आप नीचे की तरफ से काट काटोगे ना तो ये अच्छी तरह से बैठेगी नहीं। तो अभी जो अंडे का घोल है हम इसे इसमें डालेंगे, दोनों में डाल लेते हैं। तो हमने पूरा ऊपर तक भर दिया था, तो थोड़ा मैं निकाल देती हूँ यहाँ से। हो सकता है टमाटर फूल भी सकता है ना स्टीम होने के बाद, नहीं फूलता है वैसे, आप पूरा लेवल तक आप डाल सकते हो। तो अभी हम एक स्टीमर लेके इस तरह से हम इसे रख देंगे। ये जो रेसिपी है ना ये बहुत ही मतलब टेस्टी लगती है खाने में। वैसे तो हम अंडे से ऑमलेट वगैरह बहुत खाए हैं, लेकिन इसका टेस्ट बहुत अलग है। तो अभी देखिए हमने इसे ना दस मिनट के लिए स्टीम कर लिया है। ये कुछ इस तरह से दिख रहा है। टमाटर जो है अच्छी तरह से पक चुका है, अंदर का अंडा तक पक चुका है, तो टमाटर तो पक ही चुका होगा। तो ये देखिए हम इसे इस तरह से स्लाइस करेंगे। तो आप थोड़ा पतला मोटा जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं। मैं ना एक्चुअली मैं ये जो रेसिपी है कुछ अलग बनाना चाहती थी आप लोगों के लिए, और भी ज़्यादा यूनिक तरीके से इसका एक ग्रेवी बनाना चाहती थी, लेकिन मेरे हस्बैंड का क्या हुआ, पेट में दर्द शुरू हो गया, गैस हो गया था उन्हें, तो वो ना गुस्सा कर रहे थे कि मेरा दर्द है और तुम वीडियो में लगी हुई हो, कभी और दिन अच्छे से बना के दिखाऊंगी।